आज की उक्ति, ओके, आज की उक्ति हरिनाम की महिमा पर, जो कि पद्यावली नामक ग्रंथ से, जो कि श्री रूप गोस्वामी द्वारा विरचित है, उससे ली गई है। शेष है श्लोक संख्या 21। तो इस प्रकार से है, जगत का एकमात्र मंगल भगवान श्री कृष्ण नाम यदि कंठ रूप में सिंहासन पर विराजमान है तो यमराज एवं उनके दूतगण क्या कर सकते हैं। अतएव भागवत के षष्ठ स्कंद के दूतों के प्रति यमराज ने कहा कि हे मेरे दूतों, जो नाम कीर्तन परायण व्यक्ति है उसके पास तो तुम सब भूल करके भी न जाना। सो कह परेत नगरी पुरंदरः को भवेत तदीयं किंकरः कृष्ण नाम जगदेक मंगलम कंठपीठ मुररी करोति चेत। सो यमदूतों का इंस्ट्रक्शन है, कभी भी ऐसे व्यक्ति के पास नहीं जाना जिसने अपने गले के सिंहासन में भगवान श्री कृष्ण के नाम को बिठा के रखा है। सिंहासन कैसे बिठाते हैं किसी को? ऐसे बैठाते हैं, बैठा, कैसे बैठाते हैं? आइए बैठिए, विराजिए, सेवा करते हैं हम उसकी, सिंहासन में बैठे हैं। तो इस तरह से गले यानी कि कंठ के सिंहासन में भगवान को बड़े सम्मान के साथ बिठाना चाहिए। अच्छा, इसका कोई उदाहरण है? यस, शिवजी। शिवजी का नाम नीलकंठ क्यों है? शिवजी नीलकंठ इसलिए हैं क्योंकि वो हमेशा कृष्ण का नाम लेते हैं। ये कृष्ण है उज्जवल नीलमणि, क्योंकि वो नीलमणि है, that means he is of the colour of sapphire. So Krishna ऐसे हैं, तो इसलिए क्योंकि कृष्ण गले में विराजमान है, नीलमणि, उज्जवल नीलमणि कृष्ण, इसलिए उनकी इफल्जेंस की वजह से शिव जी का गला नीला है। Not because हलाहल विष पिया, हलाहल विष made some chemical reaction with गले में जो उनके मॉलिक्यूल्स थे, और फिर गले के मॉलिक्यूल्स प्लस हलाहल विष is equals to नीले वाले मॉलिक्यूल्स एंड नीले वाले सेल्स, नीला वाला mitochondria, and in this way फिर शिव जी का गला it became Neela and he became Neelkanth. ओले कहाँ से लेके आते तुम ये सब ऐसा नीलकंठ है क्योंकि उज्जवल नीलमणि भगवान श्री कृष्ण नाम के रूप में उनके कंठ के सिंहासन पे विराजमान है। That's why even Shiv ji is known as Neelkantha. Shri Prabhupada की जय, हरिनाम प्रभु की जय। हम सब वैष्णव भक्त चरण कमलों की वंदना करते हैं जो वांछा को पूर्ण करने के लिए कल्पवृक्ष के समान है, कृपा के समुद्र हैं, पतितों का उद्धार करने वाले हैं। वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णववृंद की जय, जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की जय। हम सब मिलकर के ध्यान पूर्वक Hare krishna महामंत्र का जप करेंगे।